तो नेक्स टॉपिक है वो है रोमन नंबर तो देखिए हम लोग का रोमन नंबर होता क्या है तो सबसे पहले चाहिए नंबर जैसे कि कोई भी नंबर उन्हों यूज़ करते है तो इसमें जैनरली हम लोग 7 रोमन नंबर का यूज़ करते थे तो इसमें जैनरली हम लोग 7 रोमन नंबर का यूज़ करते थे तो देखिए कौन कौन सा नंबर यूज़ होता तो देखिए जैसे कि 1 के लिए हम लोग आई का यूज़ करते थे 5 के लिए वी का इंग्लिस अल्फाबेट का यूज़ करते थे 10 के लिए X का 50 के लिए L का 100 के लिए C का 500 के लिए D का और 1000 के लिए M का यह सब सेवन सिंबल यह सब यूज करके नंबर लिखते हैं और देखिए कि आज के टाइम में आपको अपना क्लॉक देखे घाड़ी जो रहता है उसमें लोग क्या रोमन नंबर रहता है कभी किसी भी क्लास्रूम का रूमन नंबर हो गया या पर बुक का क्लास दिया रहता है तो वो सब भी रूमन नंबर में लिखा वा रहता जनरली तो रूमन नंबर लिखने का कुछ रूल्स है चलिए हम लोग आपको रूल्स पिताते हैं रूल्स क्या क्या सबसे पहला रूल्स है नंबर नूमरल्स आई एन एक्स कैन भी रिपीटिट तो देखिए कोई भी लग को तो देखिया जो नंबर होता है हम लोग कहां का तो ऐन फम लोक्र चैनल के रोपित कर सकते हैं और को भी नंबर को अप्टो थ्री तक तीन बार ही यूज़ कर सकते हैं जैसे कि 3 के लिए देखें हैं 30 के लिए 3 लिखना तो 1, 1, 1 मालब कि 3 के लिए 3 लिख सकते हैं तो यह सिर्फ एडेशन के लिए इसको हमलों बोलते हैं रिपिटेशन ओप सिंपल मीनस ओफ एडेशन तो वन और आई और एक्सकोई सिफ यूज कर सकते हैं अब नेक्स्ट हम लोगों का जो है वो है वेना स्मॉलर नुम्रल्स इस डिटेन ऑन दा लेफ्ट साइड आप दा ग्रेटर नंबर विल सब्ट्राइक दा स्मॉलर नंबर फ्रॉम दा ग्रेटर अगर कोई भी नंबर को हम एक तो हम लोगो मानेस कहएं ग्रें इस्मॉलर नंबर को लिखना है तो हमदोगirie मायिस करिए हैं ऊसे मोलोगार मायमिस करेंगे हैं sturdy मल्ग नंबर प्लस वन करें तो क्या जागा एड़िशन हो रहा है तो बस फाइब की आगे वन वाला सिंबल पूट कर देंगे सब्सक्राइब इस तरह 11 लिखना हो 12 11 12 लिखना हो तो 11 में क्या करेंगे इसके जस्ट आगे एक 1 पूट कर देंगे वो मेरा 11 बन जाएगा यहां पर जैसे के दिया हुआ है तो 5 प्लस 1 1 में हम लोग सब्ट्राक्ट कर सकते हैं 5 प्लस 1 ड़िए 6 तो वी और यहां पूट कर देंगे मेरा 6 हो जाएगा 10 क्या यहां पर देखें मेरा दिया एक्स वन भी यह क्या है मेरा एक्स मेंस 10 वन और भी है इट मिन्स कि 40 तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे 10 में पहले हम लोग प्लस 5 करेंग और माइस 1 ड़िए 15 यह बस सिंपल दिया हुआ जिस्ट जीड़ों के विए हम लोगा का कोई भी सिंबल नहीं होता है रोमा नंबर में यह कुछ जैनरल डूल है तो यह आपनों देखे क्या है दा नोम्रल वी एलंडी ऑर नेवर रिपीटेफ जो तीन ये सिंबल है, साथ सिंबल होता है हमनों का जैनली, साथ में क्या होता है, आई होता है, वी होता है, एक्स होता है, एल होता है, सी होता है, डी होता है, एम होता है, यह जो साथ सिंबल होता है, उसमें जो तीन सिंबल है, पहला वी, दूसरा एल और तीसरा डी, यह जो इंडिदिट है वो कभी विए जो तीन नंबर वो कभी भी रिपीट नहीं होता तो यह आप लोग याद रखेगा कि रोमा नंबर में इसका बस एक ही बार यूज़ होता है नेक्स्ट है I can be subtracted from V and X only जो I, it means की 1 को है सिफ को हम लोग सिफ V और X से ही subtract कर सकते हैं और किसी भी नंबर से subtract नहीं कर सकते हैं X can be subtracted from L and C only और X, it means की 10 जो होता है वो सिफ L से और C से ही subtract होता है बागी किसी और नंबर से subtract नहीं होता है C can be subtracted from D and M only और C, it means की 100 जो है वो या तो D से 500 से या तो M, it means की 1000 से ही subtract होता है और V, L, D, जो यह नहीं रिपीट होता है और नहीं यह किसी नंबर से subtract होता है याद रिखे, इसी वेसे स्क्रीम लोग रोमन नंबर पढ़ते हैं दीखे, रोमन नंबर लिखने का तरीका इस तरह होता है 1 के लिए I, 3 तक रिपीट होता है उसके 4 के लिए क्या बताते है 5 से 1, subtract होता है 6 के लिए 1, add होता है 6, 7, 3 तक लिए 3 तक क्या होता है 5 , 6 , 5, 2 , 7 , 5 , 3 , 8 , 9 के लिए हम लोगोन के लिए X में से 1 माइनस काते हैं इस तरह से आप लोग को यह समझना होगा वाकि देखें ट्वेल के लिए अप्रू थर्टी तक का मेरा होता है अब जब फॉर्टी लिखने आता है वोटी के लिए हमनों एक्स एल में से टेन माइनिस कर देते हैं तो इस तरह से हमनों का वागया क्वेश्चन अगर रोमन नमर सॉल्ट करना तो इसी बैसिस पे हमनों किसी भी रोमन को सॉल्ट कर सकते हैं तो रोमन नमर के लिए अपनों यह सब सिम्बल का याद कि इजए याद करके रखें और जो इसका बेसी कूल है वह सब आप लोग माहीं में रखें यह तक्किया आप लोगों का यह क्वेश्चन ये रोमन नम्मर सॉल्व कर सकते हैं थैंक यू